Hi everyone, you are with Tech Talk with Lalitesh YouTube channel. So आज का जो मेरा वीडियो वो ये है कि BCD नंबर को हम डेसिमल में कैसे कन्वर्ट करते हैं, यानी बाइनरी कोडेड डेसिमल वैल्यूज को हम डेसिमल वैल्यूज में कैसे कन्वर्ट करते हैं, यानी उसका न्यूमोनिक होता है FRD, यानी convert from BCD to decimal. So last video मैंने बताया था TOD यानी डेसिमल वैल्यू को BCD में कैसे कन्वर्ट करते हैं। सो आपको वीडियो पसंद आ रही होंगे, वीडियोस को लाइक ज़रूर कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। सो, सबसे पहले मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, FRD ब्लॉक लेता हूँ, जिसका मतलब है कि जो भी वैल्यूज है BCD से उसको डेसिमल में बदलना है। तो सोर्स आप एक इंटीजर एड्रेस ले सकते हैं, जैसे N seven colon zero and destination मैंने यहाँ से वन ले लिया। एंड यहाँ टाइटल चेंज कर सकते हैं कि बेसिकली हमारा टाइटल क्या है कि हम चाहते हैं कि BCD value to decimal values कैसे कन्वर्ट करेंगे, कन्वर्जन, राइट। एक इनपुट आप यहाँ से कनेक्ट कर सकते हैं, तो मैं यहाँ से क्या कर रहा हूँ, एक इनपुट ले लेता हूँ, राइट, यानी I colon zero dot zero slash zero ले लिया मैंने। यानी BCD से डेसिमल वैल्यू कन्वर्जन मैं आपको बताने जा रहा हूँ कैसे करते हैं। सो, इसको यहाँ से डाउनलोड कर देंगे और रन करा के देख लेंगे। इसको मैं ऑन कर देता हूँ इनपुट को, सो दैट आपका एग्जीक्यूशन होता रहे। तो एक चीज़ मैं बताना चाहता हूँ कि BCD में जो भी नंबर होगा, यानी BCD में अगर नाइन तक नंबर है वो डेसिमल में नाइन बराबर रहेगा, लेकिन जैसे ही BCD में आप जाएंगे आगे, जैसे सिक्सटीन देंगे तो सिक्सटीन का डेसिमल टेन आएगा। सो फ्रेंड्स आपको एक बार यहाँ से बताता हूँ, मैंने यहाँ से अगर नाइन दिया, एंटर किया तो नाइन रिजल्ट आ रहा है, लेकिन जैसे ही मैं यहाँ से बेसिकली सिक्सटीन एंटर करूँगा तो आपको रिजल्ट टेन मिलेगा। यानी इंटीजर की डेटा फाइल में जाके आप मॉनिटर कर सकते हैं और आप देख सकते हैं कि एन सेवन कॉलन जीरो पे मैंने क्या दिया सिक्सटीन, यानी ऊपर, तो सिक्सटीन वैल्यू कन्वर्ट होके डेसिमल में टेन में कन्वर्ट हो गई। अगर मैं यहाँ पर सेवनटीन देता हूँ तो इलेवन आ गया। जैसा कि प्रीवियस वीडियो में मैंने बताया था कि कैसे कन्वर्जन करते हैं। अब रेडिक्स बाइनरी कन्वर्ट करके देख सकते हैं कि वन जीरो जीरो जीरो, तो ये हमारा इसका मतलब हो गया वन एंड ये मेरा अलग वन है, तो ये मेरा हो गया BCD। इन सबको अगर आप कन्वर्ट करेंगे डेसिमल में तो हमारा निकल के रिजल्ट इस तरीके से आ रहा है। तो इसीलिए ये कन्वर्ट होके हमारा यहाँ पर डेसिमल में दिखा रहा है। सेवनटीन अगर एटीन करूँगा तो यहाँ पर जो मेरा रिजल्ट है वो ट्वेल्व आ जाएगा, क्योंकि वैल्यू ज़्यादा थी इसीलिए ये फॉल्ट में चला गया। अभी फॉल्ट मैंने रिमूव कर दिया और आप देखेंगे एटीन का जो रिजल्ट है, सॉरी यस, 18 का रिजल्ट 12 है। तो इसका फॉल्ट मुझे हटाना पड़ेगा एक बार, क्लियर फॉल्ट, एंड यहाँ से रन मोड आप करके देख सकते हैं। तो 18 का 12 हो गया। अगर मैं 17 करूँगा तो 11 है। तो इस तरीके से हम क्या करते हैं, BCD वैल्यूज को डेसिमल में कन्वर्ट करते हैं। कैलकुलेशन में हम लोग काफ़ी ज़्यादा यूज करते हैं। सो होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा एंड वीडियोस को ज़रूर लाइक कीजिएगा। So thanks for watching my videos, thank you.